कि नमस्कार किसान बाईयों सबी बाईयों का इंदुस्तान डेरी फारम यूटूब चैनल के उपर एक वार फिर से स्वागत करते हैं किसान बाईयों हरे किसान के मन में ये संकार रहती है कि वैशे तो अपने बारत वर्ष के अंदर बहुत सारे राज्ये हैं पर अरियाना की वैशे हैं वो इतना जाद दूद क्यों निकाल पते हैं दोस्तों इसके पिछे आज आपको मैं बताऊंगा कि एक जो परमोख विशेश क्या क्या कारण रहती हैं जिनके कारण से जो अपने अरियाना की बैश है वो विश्व के अंदर एक नया किर्तिमान स्थापित करती आ महिनत क्योंकि जो हर्याना की किषान है और ऑने पकारते हैं अपने चल्फ के त्या ला बतो बच्छो और विशाव क्या करते हैं और दूसरे करते गां देखाओगा कि जो लेडीज है वही काम में लगे रहते हूं परन्तु प्यों एर्याना में बिल्कुल दौन्हों बराबर काम करते हैं जिसके करणद से जो पशु किते वाल हो रहती है दो लोग काम करेंगे तो देख वाल भी वह भी डबल हो जाएगे और जो देते हैं कि जो हर्याना की जलवायू कई बार तो आपने देखाऊंगा कि जो अपने ये सहार है उसमें 45-46 डिग्री तक ताप मान चला जाते हैं परन्तु फिर भी जो बैस्टे हो गर्मी के अंदर भी शताई-शताई-ठाई-ठाई-ठाश की लुदूद निकाल देती है ऐसा क्यों क्योंकि अपनी हर्याना के हर्याना के अंदर आपको जो तालाब है जिसको जोड भी बोले जाता है वो मिल जाएंगे उनमें बैस दोनो टाइम नाती है जो उनकी गर्मी के उपर किशे परकार का कोई पर्थण नहीं पड़ता ऑर पशू बिलकुल रिलेक्स ओकर बिलकुल आरामसे आपने जो जुगाड़ी है सिसको पीर्ण हो डाली है विसको आरामसे जम करती है जिसके कारण से पशु जद्धा जुगा लेकाएगा तो दूद भी बढ़िये देगा अगर आपका पशु स्ट्रेस फिरी रहेगा तो भी दूद देजाता देगा और जो पशु ताला में नाने के बाद बिल्कुल स्ट्रेस फिरी हो जाता है किसी परकार को इसको कोई भी द दिखत नहीं रहती यह जो मेन कारण है कि जो अपनी हरियाना की वहसे हो जाता तू देद हती है दोस्तों अगर वीडियो आपके अच्छे लगे तो वीडियो को लायक जरूर कर दीजिये और। यह नहीं कहूंगा कि इन दो सब्सक्राइब करो मत करो कोई प्रकार को दिखत नहीं है और बस वीडियो को शेर कर दीजिए जिसके बाई के पास इसको जरूरत होगी उसके पास पहुंचा दीजिए धन्यवाद जैहिंद जैवारत